है व्ल्कम बेक टो माई चीन आई ओल अलिर्फ पेंड़िक्स तो रज आज की उड़ में आप गुझा मैं जो लुण अप्लिकिशन का रिभीउद दूंगा इस अप्लिकिशन करने में 18 यार्ट सोड होना चाहिए चाहिए और साथ में एक बैंक एकाउंट होना चाहिए तो गैज कोको का इस लोन अफ्लिकेशन से पहले इस विडियो को अपने जोरु इन तक दिखेगा इस वीडियो गे त्रूँ आप लेख को कुम इस एप्लिकेशन की इंटेस्ट और स्रविस सब्सक्राइब किजिए और साथ साथ बेला इकन पर पेश किजिए तक जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं तो गैस कोगो कैस लोन अप्लोड को ओपें करने टेंट पहला इंटरफिस इस्टप कर आ जाता है मिक्सिमाम लोन अमाउंड उप टू 60,400 रुपेश फिर आप लोगिन के बाद आप लोगों को कुछ बेसिक डिटेस्ट करना होगा बेसिक डिटेस्ट करने के बाद इस अप्ल करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा बैंक डिटेल्स तो गई सब्सक्राइब को दिखा जाएगा कि इतना तक की लोन का लीजिबिलिटी मिल चुका है तो गई जैसे कि देख सकते हैं मुझे जो इस अप्टिकेशन की तरब से लोन का लीजिबिलिटी मिला 10,000 रुपे और 10,000 रुपेट का लिए और सर्विस पी काट करें जो लोन इमांट बैंक खाते में इसे बुगा 6,020 रुपेश और नीचे आप लोन नाव का अफ्टिकेशन दिखने के वो मिल जाएगा तो इस अभी बात ही है कि अगर आप लोग इस अप्टिकेशन पे लोन के लिए अ करना होगा जैसे के इसरे जगंता है कि अगर आप लोग इसाप के लोन आपैंट जो को कभी सारे प्रूब्ललं का समना करना होगा जैसे कि अगर अप्ट इस्टे के 7-10 वाली loan application पर loan लेते हैं लोन को timely repayment नहीं कर पाते हैं तो loan repayment के लिए due date से पहले different number से call करके आप दोगों को बहुत तरी किस harassment और blackmail किया जाएगा और गेजिस्टे के 7-10 वाली loan application loan repayment के लिए edited nude picture और साथे साथ फोटो के साथ गलत ओट का प्रोएक करके उस फोटो को contact list में जितने सारे नमबर है सारे के सारे नमबर पर सेन करता है और गेजिस्टे के 7-10 वाली loan application loan repayment के लिए बहुत तरी किस harassment और blackmail करता है और गेजिस्टे के 7-10 वाली loan application आर्वे के कोई rules follow नहीं करता है loan के लाम लोगों से जादा इंटेस्ट और सर्विस पिलेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन आट दे प्रोवाट करता है सिर्फ 7-10 के लिए और गेजिस्टे के 7-10 वाली loan application loan repayment के लिए एकी तरीका का इस्तिमाल करता है बहुत है harassment और blackmail और गेजिस्टे अगर आप लोग इस application पे loan लेते हैं और loan के related कोई issues या कोई प्रोब्लेम होता है फिर अगर आप लोग इस application के साथ contact करने की कोशुश करेंगे तो contact नहीं कर पाएंगे कि कोई इस loan application की contact details पे कोई number दिखने को नहीं मिलेगा सीरपोर्ट से भी email दिखने को मिलेगा अगर आप लोग इस email पे contact करेंगे तो response मिलेगा या नहीं मिलेगा इसका कोई guarantee नहीं है तो अगर इस से भी बात ही कि इस application पे loan लेगे लिए सोच रहा है तो इस आप लोगों को मैं बता देता हो कि अगर अगर आप लोगों के लिए कोल और इसमेस करके आप लोगों को harassment किया जा रहा है जैसे कि लोगों के लिए एडिटें न्यूट पिक्चर भाइडर करने की धंकी दिया जा रहा है लोगों के लिए आप लोगों का डेटा काम इसी उस किया जा रहा है तो इस तीति में आप लोगों को कहा करना चाहिए आप लोगों इस application से डारिये मत उस application के एक भी पैसा रिपेमेंट मत कीजिए उस application के खिलाब जाके एक cybercrime complaint और police complaint कर दिजिए और साथे साथ आपका contact list में जितने सारे नंबर है सारके सारे नंबर को बोल दीजिए कि मेरे साल लोण के नाम इस्कैम हो चुका है अगर मेरे नाम पे लोगों इस्टेप के रिलेटेट कीसी भी तरकी call और इसमेस आए तो आप लोग इग्नोर करें और गरेज अगर इस्टेप के 7डेश भाली loan application loan payment के लिए आप लोगो को call और SMS करके परिशान कर रहा है तो कि इस्टेप के loan application की call से बसने का solution ये कि आप लोग application की data क्लियर करके application को अनिस्टॉल कर दीजिए और आप लोग अपना Gmail से contact list को हटा दीजिए और गर गर इस अब पर WhatsApp एकाउंट है तो WhatsApp एकाउंट को भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए फिर जब लोग 10 देसर के 20 देस के बाद अपना SIM कार्ट को आउन कीजिएगा तो आप लोग खुद दिखेंगे कि इस्टप का लोन अप्रिकेशन से कॉल आना बंद हो गया है और इस्टप के 7S बाले लोन अप्रिकेशन की कॉल से बाचने का और एक सॉलूशन यह है कि आप लोग ट्रू को लार अप्रिकेशन को डाउनूट करके आनून कॉल को ब्लॉग कर दीजिए तो इससे क्या होगा इस्टप के 7S बाले लोन अप्रिकेशन इलिगाल होता है इस्टप के लोन अप्रिकेशन आर्बी का कोई रूस फॉलो नहीं काता है इस्टप के 7S बाले लोन अप्रिकेशन आपके खिलब कोई लिगाल रक्षन नहीं लिपाएगा और इस step के loan application के जरब से loan repayment के लिए कोई recovery agent घर पे नहीं आएगा इस step के 7 days बाली loan application loan repayment के लिए कॉलर रिसमेस करके harassment के आलबा कुछ नहीं कर पाएगा तो अगर इस step के 7 days बाली loan application आंसे बहुर रिस्की होता है और आप लोग इस step के 7 days बाली loan application से सब्धान रहे और इस step के 7 days बाली loan application पे loan लेके फाच चुका है यह निए आप लोग लिए loan को repayment कर चुका है फिर भी दोबाड़ा loan repayment के लिए आप लोगों को harassment और blackmail किया जा रहा है तो इस स्थिति में आप लोग को कहा करना चाहिए इस ब्रियों के थुरू अलेड़ी आप लोगों को मैं बता चुका हूँ कोई दूसरों बंदा WhatsApp में मैसल करके कहते हैं कि इस उपटीप लोग को repayment कि ज़ए तो आप लोग ऐसा बिल्कुल मत किजिए को अगर को आप लोग एक चीज़ हमेशा देहने कियेगा कि कोई भी लोन अप्लाई करने से पहले प्लेस्टों में जाकि उस एप्लिकिशन के वन इस टाइटिंग रिब्यू चेक आउट कीजिए और यूटूब पे भी उस एप्लिकिशन की रिब्यू चेक आउट कीजिए और साथ- करने के बाद भी यह अप्लेट नहीं काता है पीतों बड़ा लोन इपेन के लिए अगर आप लोग को हरस्मेंट और ब्लाग में जाता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मेरा इंस्टाग्राम एकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा आप लोग इंस्टाग्र करें ज़रूरत है ज्यादा लोने महां चाहिए तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को कभी सरे आट बेर एक डिश्टाट लोन अप्लिकेशन का लिंक दिखने को मिल जाएगा और आप लोग यह सब लोन अप्लिकेशन पे लोन के लिए अप्लाइग कर सक सकते हैं तो गईसे अप्लिकों को यह वीडियो अच्छा लगे तो ज़रू इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को जाएगा श्यादा शेयर कीजिए तो गईसे आप लोगों के साथ मुलोगा तो रहाए नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हींद बंदमा तरम